Sampling distribution of difference of means से मतलिक हम problem solve करे थे और previous lecture में हमने देखा जी कि जब हमने 2 दो मुतलिफ पापुलेशन से size 3 और size 2 की sampling कर ली अब हम देखेंगे इनके हमें mean fine road करने हैं difference of means के लिए difference of means के लिए difference of mean of sampling distribution fine road करना है और difference of standard deviation of sampling distribution करना था जिसके लिए सबसे पहले में means सही है इन samples के लिए और इन samples के लिए फिर इनका difference लेंगे तो सबसे पहले means देखें जी 3 plus 3 plus 3 कितना हो गया यह 9 9 divided by 3 is 3 तो इसका mean आ गया हो आ गया 3 ठीक है 3 plus 3 plus 6 यह कितना गया 12, 12 divided by 3, 4 तो यह आ गया 4 इसका mean कितना आ गया 4 इसी तरह से next mean कितना है, यह भी 4 है फिर यह भी 4 है, उसके बाद 12 plus 3 15 यह 5 है उसके बाद अगर आप देखें ये कितना होगा, ये भी 5 है, next भी 5 है, and last जो है, वो mean कितना है, 6, ठीक है, sample one के लिए means है, mean for sample ones, ठीक है, for sample one, means for sample one में लिख देता हूँ, means for sample one, for sample one, इस तरह से हम बनाएं कि means for sample two, means for sample two, sample two, तो अब sample two के लिए means क्या है, 0 plus 0 divided by 2, चुकि दो items है, divided by 2 करेंगे, 0 आजाएगा, 0 plus 2 divided by 2 is 1, 0 plus 4 divided by 2 is 2, तो 0, 1, 2, उसके बाद पिर again, 2 plus 0 divided by 1 आगया, फिर 2 आगया, ठीक है, पिर next 3 आजाएगा, फिर 2 आएगा, फिर 3 आएगा, और पिर हमारे पास आजाएगा, 4, तो ये 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, exactly, अब हम table एक construct करेंगे, जिसमें हम difference of means की बात करेंगे, ठीक ह सबसे पहले मैं एक line draw करूँगा, ठीक है, इस edge के उपर, यहाँ चलें, मैं थोड़ा से इसको change कर लेता हूँ, थोड़ा सा मैं इसको right side पे और plot करता हूँ, यहाँ पे, चलें जी, मैंने यहाँ पे line draw की, और इसी तरह से मुझे एक horizontal line draw करनी है, यहाँ से, ठीक है, यहाँ स अब this is, यहाँ पे मैं लिखूँगा difference of means, यहाँ यह समझें कि this is x1 bar, ठीक है, x1 bar और यह है x2 bar, ठीक है, तो सबसे पहले अगर आप x1 bar के देखतें तो क्या है, means हमारे पास, 3 है, ठीक है, 4 है, बज़्यादा खुला लिख दिया है, मैंने 3, 4, फिर 4, फिर 4, फिर 4 and फिर 5 5, 5 and 6, अगर अब देखें, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, इस तरह से इस सारे आपके हाँ पर भी देखेंगे, 0, यहाँ एक्स तू बार जो है, for sample 2, 0, 1, 2, 1, फिर 2, फिर 3, and थोड़ा सम इसको ड्राग डाउन करूं तो, इसके बाद, 3 के बाद फिर आगया, 2, फिर 3 and फिर 4, तो कौ कर ले, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, तो difference start करतें, difference will be x1 minus x2, यानि हम जो यहाँ पर values लिख रहे हैं, वो किस चीज़ की होंगी, x1 minus x2, तो 3 minus 0 is 3, 4 minus 0 is 4, तो यह तो सारा as it is आजेगा, 4, 4, 5, 5, 5 and 6, ठीक है, उसके बाद अगर आप यहाँ पर देखें, 3 minus 1 is 2, 4 minus 1 is 3, 4 minus 1 is 3, 4 minus 1 is 3, 5 minus 1 is 4, 4, 4 and 6 minus 1 is 5, और इसी तरह से आपने यह पूरे का पूरा टेबल कम्प्लीट करना है, मैं इसको कम्प्लीट फॉर्म में यहाँ पे आपके सामने दर्श कर देता हूँ, मारे पास पूरा यह टेबल मौझूद है, जिसको मैंने फिल अप कर दिया है, जो सब रिप्रेजेंट कर रहा है, difference of means of two samples, ठीक है, यह तमाम possible samples में जो difference था, हर एक, हर एक mean का हर एक difference, हर एक, यह इस population की sampling का difference, इस population की sampling की difference है, तो अगर आप total लेके तो कितनी values है, 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9, and 1, 2, 3, like 8 values यह हैं, 9 values यह हैं, 9 times 8, 72 total values हैं हमारे पास, अब next process क्या है, हमने frequency distribution बनानी है, चुकि हम arithmetic mean और standard deviation है, जो हमारे पास method है, मुझे से इसको simplify करेंगे, तो सबसे पहले, सबसे जो पहला step है हमारे पास, that is, यानि सबसे पहला कॉलम, frequency distribution, frequency distribution, छोड़ा सा मैं इसको right side पर लिखता हूँ, frequency short form में, distribution, ठीक है, distribution, इसी तरह से, of, किसकी, x1 bar minus x2 bar, इसकी मैं frequency distribution यहां पर लिखने जा रहा हूँ, ठीक है, I mean to say like, मेरे पास minus 1 कितनी दफाए है, मेरे पास 0 कितनी दफाए है, मेरे पास 1 कितनी दफाए है, 2 कितनी दफाए है, 3 कितनी दफाए है, 4 कितनी दफाए है, 5 कितनी दफाए है, and 6 कितनी दफाए है, ठीक है और यहां पर this will be my frequency यहां पर मेरे पास क्या आजाएगा यह मेरे पास क्या लाएगी frequency frequency यहां पर मैं लिखूंगा frequency जैसे I will write कि minus 1 मेरे पास कितनी दफ़ाय है तो मैं table पर चला जाओंगा वापस table पर अगर आप पूरे table में देखें तो difference of mean minus 1 कहां पर है यह minus 1 तो just one time है तो I will write frequencies की क्या है just one मैं इसकी frequency लिख दूँगा one zero कितनी दफ़ाय है तो आप count कर ले इस table में से one two three four five just five times आया है तो I will write five ठीक है मैं यहां पर कह लिख दूँगा five one कितनी times आया count कर लेंगे यहां से table से आप देख सकते हैं जी one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve twelve times आया हमारे पास one तो मैं इसकी frequency क्या लिख दूँगा इसी तरह जब आप table से calculate करेंगे यह आ जाएगी eighteen आ जाएगी ठीक है two की eighteen है इसी तरह से three की भी eighteen है और इसी तरह से four की twelve है और five की just five ही है और इसकी कितनी है six की one तो यह हमारे पास आगी frequency अगर मैं summation f कर लूँ sum of frequencies देखूँ ठीक है तो मेरे पास obviously 72 ही बनेगा चुकि total हमारे पास जो difference था वो 72 आ रहा है जो values आ रही थी difference of means वो 72 है तो total frequency is 72 अब मुझे final करना है probability distribution चुकिकि मैं sampling distribution कर रहा हूँ तो वो probability basis के उपर होती है तो probability distribution बनाई जाएगी probability, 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 probability distribution, distribution, distribution तो probability distribution मैं यहाँ पर बना दूँ अगर तो आप यहाँ पर screen पर देख सकते हैं कि यह मेरे पास आजएगा x1 this will be x1 minus x2 and assume करें कि जो probability और हमारे पास x1 है यानि capital x, assume करने के capital x minus 1 is equal to, यानि यहाँ पर capital x minus 1 जो है minus x, capital x minus 2 यह दोनों आपस में क्या हैं बराबर हैं, they are the equal things ठीक है, इसका मतलब है कि अगर मैं distribution की बात करता हूँ तो 1 minus 1 आने की probability out of 72 कितनी है obviously frequency के लिहाँ से देखें 1 over 72, I'll write 1 over 72, which is f of x bar 1 minus x bar 2, small x में use करूँ probability distribution की बात करें तो आप लिखतें के 1 over 72 इसी तरह से 0 आने की probability कितनी है out of 72 5 over 72, so I'll write 5 over 72 12 आने की probability कितनी है 1 है, I mean 1 आने की probability कितनी है 12 12 hour 72 12 hour, so here 1 line में लिखा जाता है लेकन मेरे पास space का मैं तो मैं तो इस तरह इस तरह करके लेख रहा हूं ता कि आपको समझाए यह link, this is with this यह इस के साथ है यह इस के साथ है अब 2 की देखें का 2 की 18 के साथ, I mean 2 आने की जो probability है, out of 72 कितनी है, 18 hour 72, 18 hour 72, इसे तरह 3 आने की कितनी है, वो भी 18 hour 72 है, that is also 18 hour 72, 4 आने की कितनी है, 12 hour 72, 5 आने की कितनी है, 5 hour 72 ही है, और जब के 6 आने कितनी है, 1 hour 72 है, ठीक है, यह आपने बिल्कुल एक straight line में लिखना है, यहाँ पर मैं space काम है, वो एक organization नहीं है, राइक, मैं इसको इसके साथ relate कर रहाँ, इसको इसके साथ कर रहाँ, इसको इसके साथ कर रहाँ, 18 को इसके साथ, 12 को इसके साथ, 5 को इसके साथ, and 1 hour 72 इसके साथ, ठीक है, यह हमारे पास probability distribution भी हागी, अब अगर मैं summation कर लों, summation f of x1 bar minus x2 bar, तो you would चीए, कि मैरे प इन सब को आड़ करेंगे, डिनमेरेटर में हमारे पास 72 है, तो 72 divided by 72 is gonna be equal to 1. अभी देखें, this makes very good sense, यानि इसे हमारे बड़ी अच्छी sense बनती है, कि अगर आप इन तमाम जो differences हमारे पास, differences of mean आ रहे हैं, अगर इनकी total probability देखें तो क्या है, वो वान ही है, total probability, यानि sum of all, जो हमारे पास outcomes, इनकी total probability देखें तो 1 है, तो that means कि वो नो, वो distribute हुई है, यानि जो तमाम possible outcomes हैं, वो हमारे पास 100%, यानि 100% में, या 100% में होल probability में distribute हुए है, अब next हम कैसे करेंगे, यानि अब इस probability distribution की, हमने fine root करनी है mean और standard deviation, तो किस तरह से करेंगे, हम इसको continue करेंगे next video के अंदर,